Good morning to all of you, welcome to our YouTube channel study Ek Aatmkatha. आज है 26 August 2022 और 26 August 2022 से रिलेटेड जितने भी Current Affairs हो सकते हैं वो सारे के सारे आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन को मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, सो पूरे वीडियो के एंड तक देखिएगा। वीडियो के एंड में मैं आपसे बहुत ही सिंपल सा कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में टाटा न्यू ने किसके साथ ज़्यादा रिवॉर्ड देने वाले को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए साझेदारी की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है H D F C bank. अब बात आई है H D F C bank की, तो मैं आपके कु-, आ, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता दूं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1994 में। कहाँ हुई थी? तो मुंबई में हुई थी। इसके करंट चेयरमैन कौन है? तो वो है दीपक पारिख। दीपक पारिख जो है इसके करंट चेयरमैन है। इसका टैगलाइन क्या है? तो इसकी टैगलाइन जो है वो है we understand your world. And इसके करंट एमडी जो है वो है शशिधर जगदीशन। ये थे आपके H D F C bank से रिलेटेड इंपॉर्टेंट आंसर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस विमानन कंपनी ने हाल ही में मुंबई और अबू धाबी के बीच 1 अक्टूबर से दैनिक उड़ानें संचालित करने की बुधवार को घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है विस्तारा। मैं आपको विस्तारा के बारे में बता दूं, विस्तारा जो है एक, अ, Tata S I A private limited की एक भारतीय एयरलाइंस है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है हरियाणा में, गुड़गांव में। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना जो थी 2013 में हुई थी, न्यू दिल्ली में। तो ये विस्तारा जो है किस देश की कंपनी है? तो विस्तारा जो है 51% हिस्सेदारी भारतीय कंपनी टाटा सन्स की है और बाकी की हिस्सेदारी जो है सिंगापुर कंपनी की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस अनुभवी राजनयिक को हाल ही में यूके में भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर है विक्रम दोराई स्वामी को। अब मैं आपको विक्रम दोराई स्वामी के बारे में कुछ बता दूं। विक्रम दोराई स्वामी जो है 1992 बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं, जिन्हें हाल ही में 1992 के भारतीय बैच विदेश सेवा के अधिकारी हैं, जिन्हें हाल ही में यूके में भारत के नया उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। विक्रम दोराई स्वामी वर्तमान में बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त हैं और 2012 से 2014 तक विदेश मंत्रालय के अमेरिका डिवीजन में ये संयुक्त सचिव भी रहे हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में करीब 6000 करोड़ रुपए की लागत से बन रहे एशिया के किस सबसे बड़े अस्पताल का उद्घाटन किया है? तो इसका राइट आंसर है अमृता अस्पताल। मैं आपको अमृता अस्पताल के बारे में कुछ बता दूं। अमृता अस्पताल कहाँ लोकेटेड है? तो वो है फरीदाबाद में। आध्यात्मिक नेता अमृतानंदमयी ने इसे स्थापित किया है, जिन्हें प्यार से लोग अम्मा के नाम से भी जानते हैं। 24 अगस्त 2022, ये डेट आप याद रखना, 24 अगस्त 2022 को पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा इसे लॉन्च किया गया और लगभग एक करोड़ वर्ग फुट में ये अस्पताल फैला हुआ है, जिसमें एक four star hotel, medical college, nursing college तथा रोगियों के लिए एक हेलीपैड और कई अन्य सुविधाएं भी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। India clean air summit ICAS का चौथा संस्करण किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर है बेंगलोर। अब बात आई है आईसीएएस का, तो ये आईसीएस क्या होता है इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखो, 2024 तक लोग स्वच्छ हवा में सांसें ले सकें, इसके लिए नरेंद्र मोदी ने पंचवर्षीय योजना तैयार की है। कब तक? 2024 तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसने रक्षा बलों को मेक इन इंडिया के माध्यम से आपातकालीन हथियार खरीदने की अनुमति दी है? तो इसका राइट आंसर है केंद्र सरकार ने। अब बात आई है मेक इन इंडिया की, तो मेक इन इंडिया से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। देखो, मेक इन इंडिया प्रोग्राम जो है वो कब लॉन्च हुआ था? तो 25 सितंबर 2014 को लॉन्च हुआ था मेक इन इंडिया। कहाँ हुआ था? तो नई दिल्ली में हुई थी। कहाँ हुई थी? न्यू दिल्ली में हुई थी, न्यू दिल्ली में हुई थी। अब इसका बजट क्या था? तो बारह सौ इक्यासी करोड़ रुपए इसके बजट को रखा गया था। इसके नारे की बात करें तो इसका नारा क्या है? जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट। और मेक इन इंडिया में कौन सा क्षेत्र शामिल है? तो उसका राइट आंसर है एजुकेशन। मेक इन इंडिया में एजुकेशन को शामिल किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अभी हाल ही में फेमिना मिस इंडिया का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है सीनी शेट्टी। अब सीनी शेट्टी की के बारे में मैं आपको कुछ बता दूं, ये एक भारतीय model and social media star हैं। इनका जो जन्म हुआ था 2000 में मुंबई में हुआ था। ये कहाँ की रहने वाली हैं? तो ये रहने वाली हैं कर्नाटक की, कर्नाटक की रहने वाली हैं। इस प्रतिस्पर्धा में रूबल शेखावत मिस इंडिया 2022 की पहली रनर अप एंड यूपी की सिनेटा चौहान दूसरी रनर अप रनर अप रही थी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अभी हाल ही में आईपीएल 2022 का खिताब किसने जीता? तो अभी हाल ही में आईपीएल 2022 का खिताब जो है गुजरात टाइटंस ने जीता है। देखो, ये आईपीएल 2022 कब आयोजित किया गया था? तो 29 मई 2022 को किया गया था। इसके कप्तान हार्दिक पांड्या थे, उनके नेतृत्व में आईपीएल 2022 का फिफ्थ एडिशन जीता। कौन सा स्टेडियम में खेला गया था आईपीएल? तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ये कहाँ है? ये जो है अहमदाबाद के गुजरात में है। अहमदाबाद के ये गुजरात में है। किसको हरा कर जीता? तो राजस्थान रॉयल्स को। अब बात आई है गुजरात टाइटंस की, तो इसके जो करंट कैप्टन है वो हार्दिक पांड्या हैं और जो इसके मुख्य कोच हैं वो आशीष नेहरा है। और बता दूं मैं आपको गुजरात टाइटंस के बारे में, गुजरात टाइटंस को 20 करोड़ रुपए पुरस्कार राशि के साथ टाटा आईपीएल 2022 ट्रॉफी से सम्मानित किया गया। उपविजेता टीम राजस्थान रॉयल्स को साढ़े बारह करोड़ रुपए, साढ़े बारह करोड़ रुपए मिले और तीसरे स्थान पर काबिज रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर रही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी ओलंपियाड में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसका राइट आंसर है ईरान। इसका राइट आंसर जो है वो ईरान है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है तमिलनाडु। अभी हाल ही में केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा हर साल 3 दिसंबर को विश्व दिव्यांगजन दिवस मनाया जाता है और दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर नहीं भी लगी हो तो आई होप आपने कुछ ना कुछ इस वीडियो से ज़रूर सीखा हो, सीखा होगा। तो इस वीडियो के एंड में मैं आपसे तीन क्वेश्चन पूछने जा रहा हूँ, जिसका आंसर आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। पहला क्वेश्चन है, विश्व खाद्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? सेकंड क्वेश्चन इज, वर्ष 2022 का संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? And third question is, Rajkummar Rao को किस कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? इसका आंसर मैं आपको कल के वीडियो में दूंगा। तो देखते हैं कल के वीडियो में कितने लोगों ने सबसे सही और सबसे तेज जवाब दिया है। और हाँ, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाले समय में आपको इसी तरह के और भी पावरफुल कंटेंट्स देखने को मिलती रहेंगी। बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में।